हेलो दोस्तो वेलकम बैक तो माई चैनल तो दोस्तो काफी सारे Realme Narjo 50 यूजर्स वेट कर रहे थे कि उनके डिवाइज में Android 12 बेस्ट Realme UI 3.0 का Early Access Beta Update कब तक देखने को मिलेगा तो फाइनली Realme Narjo 50 डिवाइज में Android 12 बेस्ट Realme UI 3.0 का Early Access Beta Update इंडिया के अंदर रोलाओट होना स्टार्ट हो गया है और आज किस वीडियो में Realme UI 3.0 Early Access Beta Form को आप अपने डिवाइज में कैसे अप्लाइ करोगे स्टेप बाइ स्टेप आगे वीडियो में बताने वाला हूँ साथी इस beta update को इंस्टॉल करने के लिए आपकी डिवाइज में कौनसा latest वर्जन होना चाहिए साथी किन उज़र्स को इस beta update को apply करना चाहिए and किन उज़र्स को इस beta update को miss कर देना चाहिए सभी के बारे में आगे वीडियो में complete details देने वाला हो तो जानने के लिए वीडियो में एक तक बने रहे तो दोस्तो सबसे बहले बात कर लेते हैं realme narjo 50 device के android 12 based realme UI 3.0 early access beta update के बारे में तो इस beta update को install करने से पहले आपको आपके device के settings वा लॉक्षन में चले जाना है एंड वहाँ पर आपको आपके device को 8.54, 8.55 या फिर 8.56 के latest version में install करके रख लेना है तभी आपके device में android 12 based realme UI 3.0 का early access beta update देखने को मिलेगा तब दोस्तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप अपने device में कोई important work करते हो तो आपको ये beta update को बेकुल ही miss कर देना है और आपको official update का wait करना है क्योंकि इस beta update के बाद आपके device में hitting issue, battery drain, network issue, hanging issue जैसे काफी सारे problems देखने को मिल सकता है अब दोस्तो जीन users को realme UI 3.0 का early access beta update को install करना है तो मैं आगे वीडियो में step by step बता देता हूँ तो दोस्तो आपको आपको यहाँ सबसे बहले settings option में चले जाना है फिर software update में चले जाना है और वहाँ पर right corner में आपको setting option देखने को मिलेगा उस पर आपको click कर देना है और इसके बाद ये आपको trial version देखने को मिलेगा उसमें भी आपको click कर देना है फिर आपको नीचे में continue का option देखने को मिलेगा उसमें भी आपको click कर देना है फिर कुछ seconds के बाद एक form आ जाएगा उस form को आपको अपने email id या फिर mobile number से apply कर देना है जैसे ही आप form को apply कर देंगे आपका form यहाँ पे submit हो जाएगा और आपका form यहाँ पे एक से दो दिन के अंदर past कर दिया जाएगा और इसके बाद आपके device के software update के section में Android 12 based real way 3.0 का early access beta update देखने को मिलेगा बट दोस्तो इस beta update को install करने से पहले आपके device में जो भी important data है उसे आपको copy करके रख लेना है क्योंकि इस update में कोई भी problem होता है तो आपका सारा data clear हो सकता है इसके अलावा आपके device में इस beta update को install करने के लिए कम से कम 10 GB की free memory होनी चाहिए साथ ही आपका device 60% charge होना चाहिए तभी जाकर आप अपने device में Realme UI 3.0 का early access beta update को install कर पाएंगे तो दोस्तो बस यही सभी latest update सामनी निकल के आई थी जो कि मैं आपके साथ इस वीडियो में share कर दिया हूँ एंड यह वीडियो आप लोगों को कैसी लगी अच्छे लगी तो एक लाइक जुरूप करे चैनल मने हो तो चैनल को सबस्क्राइब कर ले बाकी दोस्तों आप चाहे तो मुझे ट्वीटर और इंस्टाग्राम दोनों में फोलो कर सकते हो डिस्क्रिशन में आपको लिंक देखने को मिल जाएगा बाकी में उल्ताफ से किसी और वीडियो में तब तक ले जए हिंड वंदे मातरम